हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे बिजली विभाग के बारे में। अगर आपको बिजली विभाग में किसी भी प्रकार की समस्या हो, जैसे आपका लाइट खराब है, आपका मीटर खराब है, आपका बिल एक्स्ट्रा आ गया है और या आपका लाइन जो है कटवाने हैं, आपको लाइन कटवाने हैं, तो उसके लिए आप एप्लीकेशन कैसे लिखेंगे, कैसे आपका सोल्यूशन होगा, कहाँ विजिट करना होगा, पूरी डिटेल्स आपको इस वीडियो में कवर करेंगे। वीडियो पे बने रहिए और वीडियो को फुल वॉच करिए, उसकी पूरी प्रोसेस के बारे में जानिए। देखिए, यहाँ पे आप बिजली विभाग से रिलेटेड अगर आप बिहार में जो अगर कंप्लेन लिखवाना चाहते हैं, अगर बिहार में बिजली विभाग से रिलेटेड आपको शिकायत है, सपोज that मान लेते हैं जो पहली प्रॉब्लम जो है आपका घर में लाइट कहीं से फॉल्ट हो गया है, जैसे आपका जहाँ से आपने लाइट खींची है जिस पोल पर से, वहाँ से आपकी लाइट जो है मीटर तक नहीं आ रही है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आप देख लेंगे, कंफर्म हो लेंगे कि आपका जो है प्रॉब्लम जो है कहाँ से फॉल्ट हो रही है। देखिए, अगर आपके अंदरूनी घर का जो मामला है तो उसके लिए तो आप जो है प्राइवेट किसी भी मिस्त्री को आप बुला के ठीक करवा सकते हैं। बट अगर आपका पोल से कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए आप अपना नियरेस्ट, पहला जो पॉइंट है, आप नियरेस्ट जो है आपका पावर सब स्टेशन जहाँ पे है, पावर ग्रिड है, वहाँ पे जाएंगे, एसबीओ से मिलेंगे, ठीक है। एसबीओ एक पोस्ट होता है, वहाँ पे ऑपरेट करते हैं, उनसे आपको मिलना है। वहाँ पे एक शिकायत जो है बुक होती है, उस पे आपको कंप्लेन लिख देनी है, अपना नाम, फादर नेम, अपना एड्रेस, मोबाइल नंबर लिख देना है। आपकी प्रॉब्लम जो है बहुत जल्द पाँच से छः घंटे के अंतर्गत वहाँ से आपका हो जाएंगी। अगर वहाँ से आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो दूसरा पॉइंट बताता हूँ, एक एप्लीकेशन लिखिएगा। एप्लीकेशन में लिखना है जेई कुर्था, जेई जेई जहां आपका एरिया हो वहां आप लिख देंगे जेई, या आप लिख सकते हैं कनीय विद्युत अभियंता, hindi में भी लिख सकते हैं। आपका जहां पहले से जहां पावर सब स्टेशन है वहां का नाम एड्रेस लिख देंगे। विषय में लिखेंगे मेरी घर की जो लाइट है पोल पर से फॉल्ट हो गई है, उसको सही करने के संबंध में। फिर वहां से लिखेंगे, वहां से सेवा में सविनय निवेदन है कि मैं अपना नाम लिखिएगा, फादर नेम, अपना एड्रेस, मैं यहाँ के निवासी हूँ, मेरा जिस टाइम से आपका लाइट ख़राब हो, मेरा दिनांक इतना तारीख से ले से इतना समय से हमारी जो है घर में लाइट नहीं आ रही है, पोल पर से कहीं पे फॉल्ट हो गई है, उसकी मरम्मत की जाए, उसको सही करके मेरा जो प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन की जाए। मैं इस कार्य के लिए श्रीमान का सदा आभारी रहूँगा। उसके बाद विश्वास भाजन में अपना नाम, father name, address, mobile number, अपना कंज्यूमर आईडी सभी मेंशन कर देंगे।
तो आपकी प्रॉब्लम सोल्व आउट हो जाएंगी। अगर तीसरी आप चाहते हैं कि घर बैठे जो है आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाए तो उसके लिए आप उन्नीस बारह पे कॉल कर लेंगे, या डायरेक्टली जो है यहाँ पे देखिए कंप्लेन करने का यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है, ऑनलाइन कंप्लेन का, यहाँ पे कंप्लेन रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल जाती है। इससे डिटेल्स जो वीडियो है कैसे कंप्लेन करना है हर टॉपिक्स पे मैंने वीडियो बना रखी है। हमारा प्लेलिस्ट जो है इलेक्ट्रिसिटी बिजली के नाम पे बना हुआ है, वहाँ पे आप डिटेल्स वीडियो देख सकते हैं कि कैसे कंप्लेन करना है। आपको इसका वीडियो का लिंक आई बटन में भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे सी ए नंबर देना होता है, कंज्यूमर नंबर, कंप्लेन का नाम, mobile number, division, sub division, section, address, और यहाँ पे जो भी प्रॉब्लम है डिटेल्स देके यहाँ पे कैप्चा टाइप करके सिंपली सबमिट बटन पे क्लिक कर देना होता है। तो आपकी प्रॉब्लम जो है घर बैठे सॉल्यूशन हो जाएंगी। अब दूसरी प्रॉब्लम्स होती है, ये तो हो गई लाइट प्रॉब्लम, कहीं पे फॉल्ट है तो उसकी। अगर दूसरी आपकी प्रॉब्लम जो है मीटर आपका ख़राब है या बिल ज़्यादा आ रहा है तो उसके लिए भी आप जो है कंप्लेन आपको जो है अपना जहाँ भी पावर सब स्टेशन है, जहाँ भी आपका सेक्शन ऑफिस है वहाँ जाएंगे, एक आवेदन लिखेंगे। उसी तरह से अगर आपका मीटर ख़राब है तो वही लिखेंगे जेई को, जो जेई और अपना एड्रेस लिख देंगे जहाँ के जेई हैं। उसके बाद विषय में लिखेंगे मेरा मीटर जल गया है जिसे बदलने बहुत जिसे जल्द से जल्द जो है बदला जाए, या मीटर ख़राब होने के संबंध में भी लिख सकते हैं। फिर वहाँ से लिखेंगे सेवा में सविनय निवेदन इस प्रकार है कि मैं फादर नेम, अपना एड्रेस, यहाँ के निवासी हूँ, मेरा मीटर जो है दिनांक कितना से जला हुआ है जो अभी तक नहीं लगा हुआ है, तो जल्द से जल्द जो है हमारा मीटर जो है रिप्लेस करके दिया जाए। आ, मीटर रिप्लेस नहीं होने के वजह से मेरा जो है बिल बहुत ज़्यादा आ रहा है जिस और मेरा जो कंजप्शन है वो बहुत कम है, तो जल्द से जल्द जो है मेरा मीटर रिप्लेस किया जाए। विश्वास भाजन में देख के नाम, फादर नेम, एड्रेस और कंज्यूमर आईडी, मीटर नंबर पूरा मेंशन कर देंगे। अगर आपका ज़्यादा बिल आ रहा है तो वही चीज़ सेम आपको लिखना है, बिजली बिल ज़्यादा आने के संबंध में विषय में लिखेंगे और जेई लिख देंगे और फिर वहाँ से सेवा में सविनय निवेदन इस प्रकार है, मैं अपना नाम पूरा पता लिख के, सर मेरा जो बिल है इतना बहुत ज़्यादा आ रहा है, मेरा कंजप्शन जो है बहुत कम है, इसको बढ़िया से चेक किया जाए और उसके बाद जो है हमारा प्रॉपर बिल जो है दिया जाए ताकि जो है मैं बिल का भुगतान कर पाऊँ। और उसके बाद पूरा मेंशन करके विश्वास भाजन दे के उसके बाद ये कर लेंगे। या आप ऑनलाइन कंप्लेन भी कर सकते हैं। अगर आपका मीटर ख़राब है उसी तरह से यहाँ पे आपको मीटर कम ख़राब का यहाँ पे ऑनलाइन कंप्लेन करेंगे। डिटेल्स है यहाँ पे जो भी हमने बताया, consumer ID, name, mobile number, सारी डिटेल्स भर के आप ऑनलाइन कंप्लेन भी कर सकते हैं।
अगर चौथी जो प्रॉब्लम है और किसी तरह से रिलेटेड आपकी प्रॉब्लम है, आपका लाइन कटवाना है तो लाइन कटवाने का जो प्रोसेस है उसके भी डिटेल्स वीडियो आपको मिल जाएंगी प्लेलिस्ट में। उसी तरह से आपको जो है लाइन अगर कटवाना है तो उसके लिए आपको आवेदन जो है पहले फर्स्ट आपको जो है बिल आपका जो ड्यूज है वो क्लियर करने होते हैं। क्लियर करने के बाद एक जो रसीद करता है, डिस्कनेक्शन रसीद करता है, मीटर रिमूवल चार्जेज का रसीद करता है, वो आपको डिवीजन ऑफिस से कटवाना पड़ेगा। वहाँ डिवीजन ऑफिस से अपना कटवा लेंगे आवेदन देने के साथ। उसके बाद जो एप्लीकेशन आपके sub division office section office में आएगा, यहाँ से कर्मचारी जाएंगे जो लाइनमैन होते हैं बिजली ऑफिस के, वो जाएंगे आपका मीटर कवारेंगे, जो रीडिंग आपका रहेगा मीटर में वो नोट करेंगे। फिर ये आवेदन जो है डिवीजन ऑफिस में आपका चला जाएगा सेक्शन ऑफिस से। फिर वहाँ आपको एक बार जाना पड़ेगा, जो भी सिक्योरिटी अमाउंट और जो भी आपका बिल बनता है वो क्लियर कर दीजिएगा, जमा कर दीजिएगा। उसके बाद जो है आपको फाइनल डिस्कनेक्शन की जो है रिसिप्ट आपको मिल जाएंगी। तो ये होती है पूरी प्रोसेस। अगर आपके एरिया में कहीं पे तार पोल गिर गया है तो उसके लिए भी आप डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं उन्नीस बारह पे, या ऑनलाइन कंप्लेन यहाँ से S B P D C L N P P D C L पे जाके आप कंप्लेन रजिस्टर कर सकते हैं, या एप्लीकेशन भी आप देख सक दे सकते हैं जेई या डिवीजन ऑफिस में आप दे सकते हैं। तो ये पूरी प्रोसेस होता है दोस्तों। अगर आपको किसी भी तरह की समस्या है और किस तरह से उसका आप निवारण पा सकते हैं, एक आप ऑफलाइन भी निवारण पा सकते हैं, ऑनलाइन भी निवारण पा सकते हैं, कॉल करके भी निवारण पा सकते हैं। तो तीनों प्रोसेस हमने आपको बताई, जो भी प्रॉब्लम्स अगर आपको हैं किसी भी तरह की समस्या का, जिसकी निदान आप जल्द से जल्द पा लेंगे। तो मैं सजेस्ट करूंगा आपको भागदौड़ करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली जो है आप ऑनलाइन कंप्लेन रजिस्टर कर लें। उन्नीस बारह पे कॉल करके रजिस्टर कर सकते हैं, या सिस्टम से भी, लैपटॉप पीसी या मोबाइल से भी जो है S P P D C L के मेन वेबसाइट पे जाके आप कर सकते हैं, N P P D C L के मेन वेबसाइट पे आप जाके कर सकते हैं। दोनों का लिंक आपको S B P D C L और नॉर्थ बिहार का दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, जहां से आप कंप्लेन पेज पे डायरेक्टली जो है पहुंच पाएंगे और यहां पे आप कंप्लेन रजिस्टर कर देंगे। आई बटन में इसकी डिटेल्स जो वीडियो है वो मिल जाएंगी, कैसे कंप्लेन रजिस्ट्रेशन करनी है। तो ये था दोस्तों आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कि अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम्स हो तो उसका आप कैसे जो है ऑफलाइन ऑनलाइन जो है उसका निवारण आप पा सकते हैं और कैसे आप आवेदन लिखेंगे। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिए, चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो जो है मिलती रहे। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।